अपने चारों की इन्वार्मेंट की उपर ज़ाद ध्यान दें कहीं पर नेचुल डिसोर्स का एक्स्प्रोटेशन हो रहा है प्राकरतिक संसाधुनों का दोहन हो रहा है कहीं पर पिल पोधों को काटा जा रहा है कहीं पर वाइल लाइफ को हार्म किया जा रहा है या wildlife को कहीं न कहीं इसको नुकसान पहुचाया जा रहा है जितने भी environment से जोड़े हुए ये मुद्दे जो हैं आप इनको लेकर कहा जाएं यदि सामाने कोट में दिया आप जाते हैं तो यहाँ पर time duration जादा लग जाएगा और हो सकता है उस natural resource को या उस wildlife को नुकसान हो चुका हो तो बात ये आती है कि इन मुद्दों को लेकर कहा जाएं तो इसके लिए यहाँ पर गठन किया गया है NGT का National Green Tribunal राष्टी हरित नयाधी करा तो आईए आज discussion करते हैं इस interesting topic NGT मैंके सिंग Science or Tech के इस YouTube official channel वर्निक्स में आप सभी का स्वागत करता हूँ जिसना कि मैंने बूला कि बात करते हैं NGT NGT की मैंने कुछ भूमिका आपको बताई कि भूमिका क्या है कि जितने भी natural resources हैं wildlife हैं उनको कहीं न कहीं conserve करना पड़ेगा conserve करने के साथ उनका रख रखाओ जरूरी है यदि कोई इन्हें नुकसान पहुचाता है तो अपील कर सकते हैं कहां पर NGT में जाकर अपील कर सकते हैं चुकि मैं NGT की भूमिका मैं आपको बता चुका हूँ special coat है जो environment से जुरे हुई मुद्दों को सुलजाते हैं या उनका तुरंद निप्टान करते हैं क्योंकि अधिक समय यदि लगा तो अधिक समय लगने से हो क्या जाएगा कि उस environment को या उस wild drive को कहीं न कहीं नुकसान हो चुका रहेगा इस NGT की तरीकी का पहला coat जहाँ पर आप अपील कर सकते हो तुरंद निप्टान के लिए यदि मैं वर्ल्ड में इसकी बात करूँ तो वर्ल्ड में यहाँ पर आपको औस्टेलिया में देखने को मिलेगा जिसने अलग से ही एक coat special coat बनाया जहाँ पर निप्टान हो सके इन्वार्मेंट से जोड़े हुए मुद्दों का सेकेंड भी आपको याद रहेगा औस्टेलिया से जोड़ा हुआ है निउजिलेंड तो निउजिलेंड ने इसके बाद इसके उपर कानून बनाया ताकि परयावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर दिसों में भारत या इंडिया का फर्ष्ट नंबर है जिसने ऐसे कुछ कानून या ऐसा कुछ कोट बनाया है तो बात करते हैं NGT की बात करते हैं थो हिस्टोरिकल बैक्गराउंड की बारे में चर्चा कर लेते हैं तो ये NGT कहां से आया तो इंडिया में एक एक्ट है National Green Tribunal Act 2000 राष्टी हरित नयाधी कर्व अधिनियम 2000 इस अधिनियम के तहट या इस एक्ट के तहट ड्राइड किया गया या बनाया गया किसको NGT को जिसका establishment स्थापना हुई कब 18th of October 2010 18 October 2010 को इसकी स्थापना की गई ये दरसल है क्या ये एक कानूनी निकाय है कानूनी निकाय का मतलब है इसको अधिनियम इस एक्ट के थोरो क्या किया है बनाया है NGT को तो कई बार यहां से कौशन बन चुका है कि NGT कैसा कानून है तो ये कानूनी निकाय है जिसको अपने ड्राइट किया है यह इसको अपने बनाया है इस एक्ट के तहट कौन सा एक नैशनल ग्रीन ट्रिबूनल एक्ट 2000 से अपने इसको बनाया है किसको NGT को तो यह तो था कुछ इसका historical background आगे से बात करते हैं NGT की principal bench या main bench कहां पर है इसके अलावा सब bench कहां कहां पर establish है या कहां कहां पर इसको नरधारिद किया गया है तो यदि मैं बात करूं NGT की principal bench है main bench की बात करूं यह डैली में establish है दिल्ली में इसका मुख्याला है NGT main bench भी आप इसको बूल सकते हैं इसके अलावा में regional bench की बात करूं छेत्रिये bench की मैं बात करूं कहां कहां पर NGT की अलग-अलग regional benches है तो यहां पर चार benches आपको देखने को मिलेंगी इसमें पहला है भोपाल यह middle bench है NGT की मध्य bench है किसकी NGT की यदी में बात करूं बेश्ट में पश्चिम में पुने बात करूं मैं इस्ट की पूर की बात करूं तो यहां पर कोलकता bench establish है और इसके लबार जो south area है south की मैं बात करूं तो यहां पर चिन्ड़ी bench को establish किया गय यह आपको 5 benches आपको देखने को मिलेगी कहां कहां पर यह establish है आगे से मात करते हैं कि इस NGT में कौन-कौन members होते हैं कौन-कौन सदस्य होते हैं इसके पहले मैं आपको बतातूं को NGT के जितने भी जो members हैं वो select किये जाते हैं इनकी newty की जाती है किसके दौरा यह की जाती Central Government केंद सरकार Central Government एक committee को बनाती है यह selection committee यह select करती है यह बनाती है NGT को यह इस NGT के members को यह निउक्त करती है अब इस NGT में कौन-कौन होते हैं कौन-कौन सदस्य होते हैं तो आए करते इसके बारे में discussion तो यहाँ पर आप ध्यान दें बात कर रहे हैं किसकी NGT की आप NG में कौन-कौन होता है तो मैंने यहाँ पर बोट पर अच्छे सेन को सजा के रखा है ताकि आपको एक ही बार में सारी बाते समझ में आए तो इस NGT की में बात करता हूं इस NGT में एक होता chairperson जिसको आप बोलते हो अध्यक्ष आप कौन होगा कौन उसको select करेगा इसकी क्य क्या-क्या eligibility होगी युगताएं क्या-क्या होगी उसके बारे में discussion में आगे करूँगा तो इस NGT में एक होता chairperson एक होता अध्यक्ष यहाँ पर आप देखें 10 से 20 minimum 10 और maximum 20 यह होते हैं judicial member हिंदी में बोले इसको निया एक सदस से होते हैं इसके लावा 10 से 20 होते हैं expert member हिंद होगा या तो होगा सेवर निब्रत होगा कौन CGI Chief Justice of India भारत के उच्चितम नयायले का मुख्य नयायधीस तो भारत के उच्चितम नयायले का मुख्य नयायधीस यहाँ पर क्या होगा chairperson होगा आप देखें sitting or retired CGI और या तो यह हो सकता है यह आप देखें sitting or retired CJS Chief Justice of High Court जो उच्चितम नयायले जो है उसका मुख्य नयायधीस यह क्या होगा यहाँ पर अध्यप्च हो सकता है तो chairperson के लिए दो criteria हैं कौन से criteria है या तो यह होगा CGI Chief Justice of India उच्चितम नयायले का मुख्य नयायधीस होगा या तो क्या होगा CGS Chief Justice of High Court या उच्चितम नयायले का है नयाए थीस होगा दौनों ही मुख्य हैं दौनों ही चीफ हैं तो ये क्या हो सकते हैं ये यहां पर चेर परसन हो सकते हैं अब आगए आप ध्यान दें बात की है मैंने 10-20 judicial member नया इक्सद्स्यों के बात की अब ये नया इक्सद्स कौन member है या तो हो सकता है sitting or retired cj.i. उच्चितम नयाले का मुख नयाधीस या तो वो पदस्त हो या तो रोटार हो चुका हो यह हो सकता है और देखें second कौन है second बिल्कुश same sitting or retired cj.i.s Chief Justice of High Code उच्चे नयाले का मुख नयाधीस यह दो हो सकते हैं इसके लाब और देखें इसमें आगे लिखा और और कौन हो सकता है high code का जज़ यहाँ पर देखें यहाँ पर क्या है यह मुख भी हो सकता है चीफ भी हो सकता है इसके लाबा यह high code का जज़ हो सकता है या तो sitting होगा या तो वो retired होगा या तो पदस्त होगा या तो वो सेबर निम्रित भी यहां पर हो सकता है तो एक इसमें criteria अलग से add हो गया किसके लिए सदस्यों के लिए बागी दो जो है यह सारे के सारे क्या है same है थर्ड बस यहां पर एक point अड़क से जुड़ जाता है कि high court का यह कोई भी judge हो सकता है sitting भी हो सकता ही retired भी हो सकता है तो यह है judicial member नया एक सरज से जो कहां कहां से लिए जाएंगे इसके लाब आप देखें बात करते हैं expert member की बात करते हैं आपने बोल ही दिया बिसेसर्ग के member इसका मतलब कुछ नब कुछ डिगरीन के पास होनी चाहिए तो इसके भी कुछ criteria decide किये गए है तो यह expert member जो होंगे यह होंगे doctorate होंगे या तो हो सकते हैं master of science, master of engineer, master of technology बगर doctorate होंगे पहला criteria बोलता है दूसरा criteria क्या बोलता है यह जो सदत से जो होंगे इनों कम से कम 15 साल का experience होगा experience कहां पे होगा वो environment की field में परियर्बन के छितर में इनको business अनुभव होगा इसके अलाबा इन 15 सालों में 5 साल का इनको experience होना चाहिए कहां पर national level agency में किसी भी जो कोई भी जो national level की agency है जो environment protection के लिए काम कर रही है वहां पर नहीं को 5 साल का कम से कम अनुभव होना चाहिए यह दो criteria होंगे किस के लिए expert member के लिए या तो यह हो second के लिए लिखा हुआ और इसमें देखें या तो यह होना चाहिए second काम करने का अनुभव होना चाहिए इन 15 सालों में पांस साल का इन्हें practical experience भी हो practical experience मतलब कि ब्योहारे ज्यान भी हो environment के बारे में तो यह जो criteria बताए गए है यह expert member के criteria बताए गए है तो एक बार में जलिस्ता को revise करता हूँ बात करते हैं NGT तो NGT में कौन होगा एक होगा chair person दस से 20 होगे judicial member दस से 20 होगे expert member chair person कौन हो सकता है sitting और retired के हो सकता है CGI chief justice of India इसकिलाबा के हो सकता है sitting और retired CJS chief justice of high court जिदि मैं बात करूँ judicial member की बात करूँ दो तो same ही रहेंगे इसकिलाबा high court का कोई भी judge या तो वो sitting हो सकता या तो retired हो सकता एक criteria से add हो जाता है इसकिलाब आप देखें यहापे मैंने बात की expert member की बात की first इनके पर डिग्री doctorate होने चाहिए या तो master of science, engineer या technology से इसकिलाबा 15 साल का अनको experience हो environment की field का इन 15 सालों में से भी 5 साल का experience हो किसी भी national agency जो environment से जुड़ी हुई है उसके साथ काम करने का अनको अनुभावी हो इसके अलाबा इनको 15 साल का experience हो कोई भी national या state environment agency के साथ काम करने का जिनमें से भी 5 साल का अनको special experience हो कौनसा practical based experience इनको विसेस अनुभाव हो इस environment की field का तो यहाँ पर ये भी ये हो सकता है यदि मैं बात करूँ NGT का जो chair person है या जो members है कि इनका कारेकाल time period कितना होता है तो यहाँ पर धे सारे question आपको exam में देखने को मिलेंगे जिनके अलग-अलग answer आपको देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर मैंने clear उसको mention करके रखा हुआ है तो आपको समझने में ज़्याद आसानी होगी देखते हैं जिसमें बात करूँ कि chair person कि इसका कारेकाल कितना होगा इसकी पदा ओधी कितनी होगी कब से कब तक यह chair person रह सकता है तो आप देखें यह chair person है यह CGI के लिए है यह Chief Justice of India के लिए है भारत का Supreme Court का मुखे नयाधिस के लिए कारेकाल है पांस साल यह सत्तर वर्स यदि मैं बात करूँ यदि यह जो chair person है यह कोने यह CGIS है Chief Justice of High Court है तो यहाँ पर इसका कारेकाल थोड़ा घर जाएगा तीन पांस साल तो रहेगा हो जाएगा 67 एर जो पहले हो जाए तो आप देखें यह आपको याद रखना पड़ेगा आगे बात करते हैं जो Judicial Member जो होंगे यह कारेकाल या कारेवधी कितनी होगी तो यहाँ पर आप देखें यदि Judicial Member CGI है तो इसकी कारेवधी होगी पांस साल या सत्तर साल जो पहले हो जाए और यदि यह नियाएक सदस से CGH है तो इसकी कारेवधी होगी पांस साल या सरसर जो पहले कम्प्लीट हो जाए इसके अलाबा यदि यह Judicial Member High Court का कोई जज है Sitting या Retard इसके लिए भी सेम ही यहाँ पर समय दिया गया पांस साल या 67 यर जो पहले यहाँ पर कम्प्लीट हो जाए बैसे यहाँ पर आप देखें बात करते हैं Expert Member की बात करते हैं Business Act रस्यों की बात करते हैं तो यहाँ पर इनका जो कारेवधी जो है पांस साल पैसर यहाँ पर 70 या 67 यह सा कुछ भी नहीं है जो पहले हो पांस साल या पैसर साल जो पहले होगा बुसी को माना जाता है NGT की जितने भी मेंबर्स हैं यह Central Government के दौरा Select किये जाते हैं Central Government एक Committee बनाती है यह Committee यह नियुक्ती समीती यह Selection Committee इन NGT के मेंबर्स को यह नियुक्त करती है यहाँ पर जितने भी लोग हैं चाहे वो Chair Person हो Expert Member हो यह Judicial Member हो दोबारा नियुक्ती या Re-Appoint यह नहीं होते हैं यह तो थी यहाँ पर NGT की बारे में कुछ रोचक जानकारी मुझे उमीद है कि आपको यह आसानी से समझ में आया होगा तो मिलते हैं आने वाले लेक्चर में